नमस्कार साथियो, स्वागत है हमारे चैनल वाइनेट लाइफ स्टैल में साथियो, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ चहरे पर बारबर पिम्पल्स का आना, वेलनेस स्कीन पर ओयल खतम करने का एक अच्चू कुपाय बताऊंगे हमारे चहरे पर साथियो एक चीज किसी को भी नहीं पसंद है वे है बार-बार पिम्पल्स का होना और कील मुहासो का निकलना हम इसे हटाने के लिए कई तरीके की दवाईया और कई तरीके के घरे लूप चार अपनाते हैं लेकिन पिम्पल्स एक जगे से खतम होकर दूसरे जगे हो जाता है जिससे की समय के साथ वे बाद में कई तरीके के निशान दाग धब्बे छोड़ जाता है इसका मुख्य कारण है चहरे पर जादा मात्रा में ओयल का होना इसलिए आज मैं आपको एक ऐसा चूक उपाय बताऊंगी जिससे आपके चहरे से कील मुहा से दाग धब्बे खतम हो जाएंगे और किसी तरह का नुकसान भी नहीं होगा आपका चहरा धोने के बाद भी आपके चहरे पर फिर से जो ओयलनेस जमने लगता है उसे हटाने के लिए भी बहुत ही फायदे मन्द होगा और सात्यों आपके पिंपल्स, दाग धब्बे और ओयलनेस की परिशानी हमेशा के लिए खतम हो जाएगी चलिए सात्यों आज की वीडियो शुरू करते हैं इस नुस्के को बनाने के लिए सबसे पहले दोस्तों आपको एक एलोवेरा लेना है उस एलोवेरा का जूस निकाल लेना है आपको एक चमच एलोवेरा का जूस मतलब गूदा निकालना है निकाल कर उसे एक कटोरी में रखना है उसके बाद दूसरी जो चीज है वह है नीम हमें कुछ नीम के पत्ते लेने हैं और उसको अच्छे से धो लेना है धो कर आपको अच्छे से साफ कर लेना है आपको एक कटोरी नीम के पत्ते लेना है और आपको इसमें थोड़ा सा पानी डाल कर इसे अच्छे से पीस लेना है पीसने के बाद इसका एक पेष्ट तयार हो जाएगा आपको नीम के पत्ते का पेष्ट एक चमच लेना है और उसको अलोवेरा जूस के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है दोस्तो तिसरी चीज जो है आपको लेनी है वह है बेसन आपको बेसन भी एक चम्मच लेना है इसे भी लेकर के नीम और अलोवेरा के साथ अच्छे से मिक्स करना है साथ यो बेसन जो होता है वो हमारे चहरे के ओयल को खतम करता है और साथ ही साथ हमारे चहरे पर चमक लाता है जब आप नीम और अलोवेरा में एक चम्मच बेसंट डालेंगे तो वे एक बहुत गाड़ा सा पेश्ट बन जाएगा आपको उस पेश्ट को थोड़ा सा पतला करने के लिए थोड़ा सा गुलाब जल एड़ करना है गुलाब जल दो चम्मच लेना है सात्यों जब आपको पेश्ट बनाना है तो एक बात का खास ध्यान रखना है पेश्ट हमारा ज़्यादा गाड़ा ना हो थोड़ा लिक्विट फॉर्म में हो चाहे तो आप थोड़ा सा गुलाब जल और ले सकते हैं अब हम जान लेते हैं कि इस पेश्ट का इस्तिमाल किस प्रकार करें इसका इस्तिमाल करनी के लिए आपको थोड़ा सा कॉटन लेना है और उसको उस पेश्ट में डुबा कर आपको अपने पूरे चहरे पर अच्छे से लगाना है इस पेश्ट को लगाने के बाद सात्यों आपको कॉटन की मदद से पूरे चहरे पे रब करना है, हलका हलका मसास करना है और 30 मिनट के लिए आपको उसे चहरे पर लगे रहने देना है इसके बाद साथियों आपको इसे नौर्मल पानी से धोना है साथियों आप इस पेश्ट को किसी काच के वरतन में दो-तीन दिन के लिए स्टोर भी कर सकते हैं आपको इसका इस्तिमाल रोजाना करना है साथियों एक हफ़ते के अंदर आपको इसके बड़िया रिजल्ट देखने को मिलेंगे आपके चहरे से जो पिंपल्स है वह धीरे-धीरे कम होता चला जाएगा और साथ ही साथ आपके चहरे से ओयल की मातरा को खतम करेगा साथियों इसके साथ साथ आप हफ़ते में दो से तीन दिन एक गिलास करेले का जूश जरूर पियें या फिर साथियों आप नीम का पत्ता उबाल कर उसका पानी भी पी सकते हैं क्योंकि साथियों यह दोनों चीजें आपके बलड को साफ करती हैं जिससे आपके चहरे पर बार बार पिंपल्स होने की समस्या खतम हो जाती है तो साथियों यदि आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करना, सस्क्राइब करना, सेर करना ना भूलें धन्यवाद